नमस्कार, स्वागत है आपका NationalKhabar में। हॉस्पिटल के बेड पर लेटे पिता की तस्वीर पब्लिक होने पर बोली मनमोहन सिंह की बेटी, मेरे पेरेंट्स चिड़ियाघर के जानवर नहीं। तबीयत बिगड़ने के बाद बुधवार को पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को दिल्ली के AIIMS हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया। मनमोहन सिंह को सांस लेने में दिक्कत और लगातार चेस्ट कंजेशन की शिकायत के बाद उन्हें शाम सवा छह बजे दिल्ली के AIIMS कार्डियो न्यूरो टावर में भर्ती करवाया गया था। इस बीच गुरुवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया मनमोहन सिंह का हाल जानने AIIMS हॉस्पिटल पहुंचे थे। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की बेटी daman singh ने AIIMS में पिता से मिलने आए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया की आलोचना करते हुए कहा कि स्वास्थ्य मंत्री मेरी मां की इच्छा के विपरीत मेरे पिता के कमरे में फोटोग्राफर को लेकर गए। उन्होंने कहा, मेरी मां ने कई बार फोटोग्राफर को कमरे से बाहर जाने के लिए कहा, लेकिन उनकी बात अनसुनी कर दी गई। मंडाविया बृहस्पतिवार को पूर्व प्रधानमंत्री का हालचाल जानने AIIMS गए थे। उनके साथ एक फोटोग्राफर और AIIMS के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया भी थे। फोटोग्राफर ने पूर्व प्रधानमंत्री के कमरे में मंडाविया और गुलेरिया तथा डॉक्टर मनमोहन सिंह की तस्वीरें ली। daman singh का कहना है कि उनकी मां फोटोग्राफर द्वारा डॉक्टर सिंह की तस्वीरें लिए जाने से नाराज थीं। daman singh ने कहा है कि मेरी मां बहुत नाराज हैं। मेरे माता-पिता कठिन स्थिति का सामना कर रहे हैं। वे बुजुर्ग व्यक्ति हैं, किसी चिड़ियाघर के जानवर नहीं। बता दें कि नवासी साल के डॉक्टर मनमोहन सिंह को शुगर की भी बीमारी है। इस मामले पर डॉक्टर्स ने कहा है कि रोगियों की प्राइवेसी बनाए रखना नैतिकता है, जिसे मेडिकल एजुकेशन के दौरान पढ़ाया जाता है। डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स का ये दायित्व है कि रोगी की गोपनीयता की रक्षा हो। Forum for medical ethics society के सदस्य ने कहा है कि अगर पूर्व प्रधानमंत्री की तस्वीर उनके परिवार की सहमति के बगैर ली गई है तो ये नैतिकता का उल्लंघन है। daman singh के आरोप के बाद कांग्रेस पार्टी ने भी इस मुद्दे को उठाया है। कांग्रेस ने मंडाविया की इस बात के लिए आलोचना की है कि उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री के स्वास्थ्य की जानकारी लेने के मौकों को फोटो खिंचाने के अवसर में बदल दिया। पार्टी ने मंडाविया से माफी मांगने के लिए कहा है। वहीं इसी साल 19 अप्रैल को वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद उन्हें AIIMS के ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करवाया गया था। इसके बाद 29 अप्रैल को उन्हें AIIMS के ट्रॉमा सेंटर से छुट्टी दे दी गई थी। इससे पहले पूर्व पीएम की दो बाईपास सर्जरी भी हो चुकी है। तो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए और भी खबरों को जानने के लिए, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर, लाइक करें फेसबुक पर और ज़्यादा जानकारी के लिए NationalKhabar की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ NationalKhabar.